YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
तो चलिए आगे बढ़ेंगे, मौसम की बात करेंगे। हिमाचल प्रदेश में सूरज की किरणें आग उगल रही हैं। प्रचंड गर्मी के चलते राज्य के मैदानी इलाके भट्टी की तरह तप रहे हैं। मैदानी इलाकों में प्रचंड गर्मी ने लोगों को घरों में कैद कर दिया है और राज्य में शनिवार को सीजन का सबसे गर्म दिन रिकॉर्ड किया गया। मौसम विभाग की माने तो राज्य के मैदानी इलाकों में 30 मई तक गर्मी पसीने छुड़ाएगी। 31 मई से मौसम करवट लेगा। विभाग ने दो दिन तक आसमान से राहत की फुहारें बरसाने का अनुमान पूर्वानुमान जताया है। साथ ही आपको बता दें, पहाड़ों पर उनतीस मई से मौसम करवट लेगा। वीकेंड पर राज्य भर में चटक धूप खिली रहेगी, जिससे अधिकतम तापमान में एक से दो डिग्री का उछाल आया है। प्रदेश के ऊना में पारा 44 डिग्री से पार हो गया है। ऊना में अधिकतम तापमान 44.2 डिग्री आंका गया, जो जैसलमेर को छोड़कर देश भर में सबसे ज्यादा आंका गया है। इसके अलावा बिलासपुर का पारा इकतालीस दशमलव चार और हमीरपुर का 40.1 डिग्री तक पहुँच गया है। कांगड़ा का तापमान 40.0 डिग्री के आंकड़े के करीब है और राज्य के मैदानी इलाकों के साथ साथ अब पहाड़ों पर भी तपन बढ़ गई है। पहाड़ों पर भी गर्मी पसीने छुड़ा रही है। मौसम विभाग के निदेशक डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा कि प्रदेश के मैदानी इलाकों में 31 मई से और पहाड़ों पर 29 मई से मौसम करवट लेगा। इस दौरान एक से दो स्थानों पर गर्जन के साथ बारिश भी होगी। राजधानी शिमला में अधिकतम तापमान 28.8, सुंदरनगर में 38.9, भुंतर में 36.6, कल्पा में 23.0, धर्मशाला में 33.2, ऊना में 44.2, नाहन में सैंतीस दशमलव आठ, केलांग में 18.5, सोलन में चौंतीस दशमलव आठ, कांगड़ा में उनतालीस दशमलव जीरो, बिलासपुर में इकतालीस दशमलव चार, हमीरपुर में चालीस दशमलव एक, चंबा में सैंतीस दशमलव दो और डलहौजी में चौबीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली खबर का रुख करते हैं। हिमाचल प्रदेश के लोगों के लिए एक अच्छी खबर है, उन्हें प्रदेश में निपाह वायरस से घबराने की जरूरत नहीं है। अभी तक प्रदेश में निपाह का एक भी मामला सामने नहीं आया है। जिला सिरमौर के एक स्कूल में करीब डेढ़ दर्जन से ज्यादा चमगादड़ मरे हुए पाए गए थे। इनकी मौत की निपाह वायरस से होने का कोई प्रमाण नहीं मिला है। पूना और भोपाल स्थित प्रयोगशालाओं ने खुलासा किया है कि चमगादड़ों में निपाह वायरस का संक्रमण नहीं पाया गया है। सिरमौर के बर्मा पापड़ी में डेढ़ दर्जन चमगादड़ों के पोस्टमार्टम के बाद रक्त के सैंपल पूना और भोपाल प्रयोगशाला के लिए भेजे गए थे, जिसमें जांच के दौरान चमगादड़ों के रक्त की रिपोर्ट नकारात्मक यानी कि नेगेटिव आई है। जांच रिपोर्ट के अनुसार इन चमगादड़ों में निपाह वायरस के कोई लक्षण नहीं पाए गए हैं। मामले की पुष्टि करते हुए उपायुक्त सिरमौर ललित जैन ने बताया कि पूना स्थित राष्ट्रीय प्रयोगशाला से चमगादड़ों के रक्त के सैंपल की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है।
तो वहीं हिमाचल सरकार ने सभी सरकारी स्कूलों में महीने के आखिरी शनिवार को बैग रहित करने का फैसला किया है। इस दिन बच्चे अपना बैग लेकर स्कूल नहीं जाएँगे और अन्य क्रियाकलाप करेंगे। इसी के चलते आज आदेश के बाद पहला दिन ऐसा था जब बच्चों को बिना बैग के ही स्कूल जाते हुए देखा गया। नाहन के कन्या वरिष्ठ माध्यमिक स्कूल में बच्चों ने अपनी रुचि के अनुसार अनेक कार्यों में भागीदारी निभाई। इस मौके पर स्कूल प्रबंधन ने भाषण, गायन, पेंटिंग और सफाई में भाग लिया। इस मौके पर कोई पढ़ाई नहीं हुई और सभी बच्चों ने अपनी रुचि के अनुसार काम किया। तो बैग रहित दिवस यहाँ पर मनाया गया। हिमाचल सरकार ने आदेश जारी किए थे, जिसके बाद बैग नहीं लेकर गए बच्चे और बैग रहित दिवस यहाँ पर मनाया गया और बच्चों ने अपनी अपनी पसंद के काम किए। कुछ बच्चों ने पेंटिंग की और कुछ बच्चे अपनी मनपसंद के काम करते हुए नजर आए। और हिमाचल सरकार ने आदेश जारी किए थे कि बैग नहीं लेकर जाएंगे। इस दिन बच्चे अपना बस्ता उठाकर स्कूल नहीं जाएंगे, बल्कि अपने पसंद का काम वहां पर करेंगे और अन्य क्रियाकलाप, अदर एक्टिविटीज जो होती हैं उनमें भाग लेंगे। और बैग फ्री डे मनाया गया। पहला दिन ऐसा था, कल शनिवार को ये पहला दिन ऐसा था जब पूरे प्रदेश में बैग फ्री डे मनाया गया।